आज बनाएंगे दिवाली वाली मिठाई, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी, इतनी सॉफ्ट कि मुंह में जाते ही घुल जाए, बिल्कुल मावे वाला टेक्सचर। ना कोई मावा, ना कंडेंस मिल्क, ना चाशनी बनाने का झंझट, फटाफट से मिनटों में बनने वाली है ये मिठाई। तो इस मिठाई रोल को बनाने के लिए गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ एक मिक्सर जार ले लिया है मैंने, उसमें डाल रही हूँ मैं एक कप भुने हुए चने। आप भुने हुए चने की दाल भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ साबुत चने लिए हैं भुने हुए, और एक कप लिए हैं, उसको पहले से थोड़ा हल्का सा चला लेंगे। और अब इसमें डाल रही हूँ मैं तीन चौथाई कप चीनी, और उसमें डालेंगे अब आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट या नारियल का बूरा। और इसमें तीन इलायची डाल रही हूँ मैं फ्लेवर के लिए, बहुत अच्छा फ्लेवर लगता है इलायची का इसमें। अब देखिए मैंने अच्छे से चला लिया है इसको, बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है हमने। और देखिए अब बिल्कुल फाइन हो चुका है। अब इसे निकाल लेते हैं एक बोल में। आज जो हम ये मिठाई बना रहे हैं ना, बहुत ही फटाफट बन जाती है और इतनी टेस्टी बनती है ना। और दिवाली के इस मौके पे तो आप ज़रूर बनाएं ये मिठाई। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं दो बड़े चम्मच घी, मेल्ट किया हुआ घी है ये। और मैंने आधा कप दूध ले लिया है नॉर्मल टेम्परेचर वाला। थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे इसमें, एक साथ नहीं डालेंगे, जितना यूज़ होता है बस उतना ही डालना है। तो पहले इसे धीरे धीरे मिक्स करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालते जाइए, या तो कोई चम्मच ले लीजिए उससे डालते जाइए। मुझे मेज़रमेंट का ध्यान है इसलिए मैं ऐसे ही डाल रही हूँ। तो अब हाथ से मिक्स कर लेते हैं, हल्के हाथ से इसे मिक्स करेंगे। तो जब मिक्स करते हैं ना तो ऐसा लगता है जैसे किसी मावे को मिक्स कर रहे हैं हम, इतना सॉफ्ट, इतनी ऐसी बनती है ये मिठाई। तो बस देखिए थोड़ा सा और दूध की ज़रूरत है, क्योंकि इस तरह से हम जब मैश करते हैं तो जो हमने चीनी डाली है ना वो मेल्ट होती जाती है दूध डालते ही। तो ज़्यादा मत डालिएगा क्योंकि चीनी मेल्ट होगी तो ये बहुत पतला हो जाएगा, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें। अभी देखिए अच्छे से हो चुका है, करीब चार से पाँच चम्मच मैंने इसमें दूध डाला है और ये बाइंड होने लगा है, एक आटे की जैसे, यानी कि आटे का डो होता है उसकी जैसे होने लगा है। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं एक बोर्ड पे। मैंने इसे निकाल लिया और बस इस तरह से हाथों से फैला के मैं एक रोल बना रही हूँ। आज मैं इसे रोल बना के ही मिठाई बनाऊँगी। आप कोई सी भी शेप यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप कतली बनाएं, चाहे आप बर्फ़ी बनाएं, चाहे आप पेड़े बनाएं। ये मिठाई ऐसी है कि आप मतलब ये डो ऐसा बनता है कि आप इसका कुछ भी बना सकते हैं। तो मैं आज इसके रोल्स बना रही हूँ। देखिए अच्छे से ये फैल चुका है, थोड़ा बड़ा ही लिया है मैंने, दो इंच मोटा। और इसको और भी अच्छा लुक देने के लिए इस पर लगा रही हूँ मैं चांदी का वर्क, क्योंकि दिवाली की मिठाई बना रहे हैं तो देखने में तो अच्छी लगनी चाहिए, तो चांदी का वर्क तो ज़रूर लगाएं। और ऊपर से आप कुछ लगाना चाहते हैं इस पर केसर वगैरह तो भी लगा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। तो देखिए आप टेक्सचर देख रहे हैं कितने सॉफ्ट हैं। ये देखिए कि एक पेड़ा इतना सॉफ्ट बनता है, ऐसा लगता है जैसे हमने मावे की ही कोई मिठाई बनाई है और अब उसको काट रहे हैं। बिल्कुल मावे वाला टेक्सचर आता है, एकदम सॉफ्ट और मुंह में जाते ही घुल जाती है। तो जितनी जल्दी बनती है ये मिठाई उतनी जल्दी ख़त्म भी हो जाती है, इतनी टेस्टी बनती है ये मिठाई।
तो हमने एक कप भुना चना लिया, आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया और उसका आधा यानी कि थ्री फोर्थ हमने चीनी डाली है। तो रेशियो भी बिल्कुल सही है और ज़्यादा झंझट ही नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा मेज़रमेंट है ये। इस मेज़रमेंट से आप बनाएंगे बहुत बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए एक एक पीस कितना शानदार निकल के आया है और ऐसा लग रहा है जैसे हलवाई की कोई मिठाई हो, बिल्कुल हलवाइयों वाला टेक्सचर। वह देखिए अभी आप मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए जैसे कोई मावे का पेड़ा होता है, बिल्कुल वही टेक्सचर है और मुंह में जाते ही घुल जाती है। इसलिए मैंने इसे बोला है दिवाली वाली मिठाई, जैसे हम बाज़ार से लेकर आते हैं हलवाइयों से, बिल्कुल वैसी ही लग रही है। तो चलिए इसे प्लेट में लगा लेते हैं। तो देखा आपने, पाँच मिनट भी नहीं लगे इस मिठाई को बनाने में। तो दिवाली की भागदौड़ में जहां हमारे पास टाइम नहीं होता है, बहुत कम टाइम होता है और मिठाइयाँ हमें बनानी होती है बहुत सारी, तो आप एक मिठाई ये भी बना सकते हैं, बहुत कम टाइम में मिल जा बन जाती है और टेस्टी इतनी है कि आपको लगेगा ही नहीं कि आपने बिना गैस जलाए बनाई है। और मेहमानों को तो पसंद आनी ही है क्योंकि ये बहुत टेस्टी बनती है। कटे हुए पिस्ता और गुलाब की पंखुड़ियों से सजा दिया है मैंने इसे और भी अच्छा लुक देने के लिए। ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलूँगी मैं आपसे एक नई वीडियो के साथ। और हाँ, आने वाले सभी त्योहारों के लिए आप सभी को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं।